कि आपने को अब गत कराना है कि आज हमारी थाना नहीं मंडी पुलिस की टीम में कि अंतराज ये बाहन चोर है उनके गिरों को इन्होंने परदाफाश किया है इसमें इन्होंने तीन लोगों गिरफ्तार किया है और इनसे जो पुस्ताच हुई है अभी तक उसमें ये पता चला है कि दो भाई थे फूल मिया उर्फ पप्पी और असलम जो यही खाला पार्थ मजफण अगर के रहने वाले हैं यहां से मजफण अगर से गाडियां पिछले चार कार मेहमे से चोरी कर रहे हैं और टीम हें हमारी लगी वही थी और इनसे पुस्ताच में आए कि ये लोग चोरी करके एक सलीम पुत्र नकीस जो की जिला शामली का रहने वाला है और जो कबारी का काम करता है उसको ये गाड़ी चूरी करके बेश देते थे और इनसे पुस्ताच में ये भी पता चला है कि ये लोग जो पुरानी गाड़ियां थी इनको टारगेट करते थे खासकर हॉंडा सिटी वेगनार ऑल्ल जो गएरा और इन्होंने पुलिस से बचने के लिए कुछ कोड़़ भी यूज़ कर रखे थे जैसे वेगनार हो गया तो अनार यूज़ करते थे और ऐसे ही बाकि जो होंडा सिटी वगएरा वो उसको संत्रा वगएरा यूज़ करके ताकि पुलिस इनकी जानकरी ना कर पाएं तो यह अभी तक जानकरी में आया है इनसे एक सेंट्रो कार और एक मोटर साइकल पूरी पूरी बरामद हुई है साथ ही दो हंडा सिटी कार जो की एक सिकुर लाइन से चोरी हुई थी और एक मंडी से उसके पार्ट में मिले हैं कि दिल्ली से चोरी हुई है उनके भी अपायर दर्ज है वह वाले पार्ट मिले हैं इसके पेरी जो बाकी पार्ट है जो इन्होंने काटके बेस दिये थे उसके कुछ पार्ट मिले हैं जिसमें छे स्टेरिंग्वील्स मिले हैं ग्याराखिड की सेंट्रों की मिली है दो दिग्गी मिली है और लगभभभभ 15 कारों का जो कटावा जो सामान है वो मिला हूआ है और इनके साथ साथी कौन थे अभी तीन लोग गुरफ़तार की हैं और आगे इन पर आगे की जारी है अब उससे पुस्ताच कर रहे हैं कि वह पार्च करीब मार्च का था जहां मार्च में जो चोरी हूँती वो वेकिन पुस्ताच में आए करीब 6-7 महिने से इसमें संदिफ ती सरी गुरू